प्रेद्दगर्ण वयका सम्पून लगानी करतारूमा इस चैनल मा स्वागत गरन चाहांचुू। आज़ पनित पैरको सामुस्येर्वजार समन्दी जानकारी मुलक पेडिले रा उपस्ती वैसेको छू। आज़को हमरो विशेबस्तु रहेको छो आईप्यो जारी गरन लाएको इमर्जिंग नेपाले कस्तो रेटिंग पायोता। और अब कईले पाता इसको आईप्यो आंगदे छो तेस विशेम्या विश्टेज जानकारी को लागे उब्रियो अंतिम सम्माहेरनो ला। इमर्जिंग नेपाल लिमिटेड लाए रेटिंग एजेंसी क्रा नेपाले एकरा एनपी एस आर रेटिंग डबल बी प्लस दीएको छो। इकराले आईप्यो निश्कासन को त्यार इमर्यको इमर्जिंग लाए वितियर दायत्यों पूरा गरने सम्मंदमा मध्यम जोखिम जनाउने रेटिंग दियेको हो। एस ले प्रते कित्ता 100 रुप्यां को दर्मा पांच लाख पत्पन अजार शासे कित्ता आईप्यो निश्कासन करना लागे को छो। आईप्यो जारी करना एनाईसी एस्या कैपिटल लाई बिक्री प्रबंद कुरूप मा नियुक्तपनी गरी शायको छो। इमर्जिंग ले आईप्यो निश्कासन करना एस अगी दितो पत्र बोड मा अनुमत्ती मागे को थियो। तर लामो समय समय आवसेक कागज पत्र रुप्लब्द नगर आए पछी दितो पत्र बोड ले एसको आवेदन रद्द गरे को थियो। अवा इमर्जिंग नेपाल ले आवसेक कागज पत्र पुर्याए रहा कुना आईप्यो जारी गरने अनुमत्ती मागनू पढ़ने हुँँँछ। बोड बाट अनुमत्ती प्राए पछी मात्रा आईप्यो निश्कासन परक्रियावी आड़ी बढ़ने छो। नेपाल सरकार को समेत लगानी रहेको इस इमर्जिंग नेपाल सार्जन नेजी सहकारी अनुरूप इस्थापनावाई को कमपनी हो। एसले अवा सर्वसाधान को लागे आईप्यो निकालने तयारी मैं लागी सके को छा। रा एसको आईप्यो दुई चरणमा निस्कासन नहीं छा। पहली चरणमा इस्थाणी बासिनदार को लागे आईप्यो निस्कासन नहीं छा। यू PPPP पाब्लिक-प्राइबेट पार्टनरशिप अंतरगर्थ इस्टाबलेश्वाई को कमपनी हो नाली। येसलिए राम्रे पाफरमेंस करचा राहामी ले इसको IPU बाट राम्रे फाइदा लेने सकने छोंग इसलिए अब छिटे ने इसलिए पुन देटो पत्र बोर में आवे दन दिये रा IPU निशकासन गरने त्यारी गरी रेको राहामी ले लगानी चांस पाओनी छोंग अ पहा है questo जैनल मा ने अए रचन गूली प्रॉप्त गर नियुत आर स्योराख छुन पानि प्रॉ सब्सक्राइब क जाना कारी ते पानिे सबकें दकी प्रॉप्त की dużo आज ता फेरी पनी मों एस्त जानकाय मिलक विडिये रा आउने ने छू अईले लाइग बिदा चाहां छू थान्य बाद